फ्रेंड्स, अगर आपको भी ऐसा लगता है कि सोशल स्टडी जो सब्जेक्ट है, जिसमें हम हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और सिविक्स जैसे सब्जेक्ट पढ़ते हैं, तो ये पढ़ने में अगर आपको हार्ड लग रहा है और आपने कभी भी इस सब्जेक्ट में टॉप नहीं किया है, या फिर आप हमेशा से ये सोचते हो यार ये सब्जेक्ट मेरे से नहीं होगा, बहुत ज्यादा हार्ड सब्जेक्ट है, दोस्तों ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Jaiswal एंड आपका स्वागत करता हूं हमारे इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है JR Talks. जी हाँ दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बहुत यूनिक है, क्योंकि यार ये टॉपिक के बारे में जल्दी कोई डिस्कस नहीं करता, लेकिन मैंने अक्सर कुछ ना कुछ कमेंट्स देखे हमारे चैनल के अंदर कि लोग बोलते हैं, हमारे JR Tutorials के ऊपर लोग बोलते हैं, कमेंट करते हैं, मैसेजेस करते हैं कि सर हमें बाकी सब्जेक्ट तो आप बहुत अच्छे समझा के दे देते हो, जैसे कि आपको पता है कि हम मैथ्स पढ़ा देते हैं, साइंस पढ़ा देते हैं, even history, geography, political science के भी लेक्चर्स वीडियो है, वो हम लोग को समझ में आ जाता है, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, लेकिन हम उसको लर्न नहीं कर पाते हैं। तो ऐसा क्या तरीका है या फिर कुछ ऐसा टेक्निक बताओ सर कि अगर उसको हम फॉलो करें तो हम लोग को जो सोशल स्टडी जैसे सब्जेक्ट है ना वो फटाफट से लर्न हो जाए। तो दोस्तों आज वही सब चीजें बताने वाला हूं, कुछ इंपॉर्टेंट ऐसी चीजें हैं, कुछ स्ट्रैटेजी है और कैसा एक ब्लूप्रिंट तैयार करके लाया हूं मैं, फ्लो चार्ट तैयार करके लाया हूं कि अगर आप उस चीज को फॉलो कर लोगे तो आपको सोशल स्टडी सब्जेक्ट को लर्न करने में काफी आसानी होगी और डेफिनेटली आप बहुत अच्छे से मार्क्स भी स्कोर कर सकोगे इन सोशल स्टडी सब्जेक्ट्स में। ठीक है, चलो शुरुआत करेंगे बिना किसी देरी की। तो सबसे पहली बात दोस्तों आपको एक चीज बता दूं कि सोशल स्टडीज में तीन से चार सब्जेक्ट होते हैं, as you all know, history, geography, political science या फिर सिविक्स जिसको हम लोग बोल सकते हैं नाइन्थ के बाद। तो यहां पे हम एक एक करके लाएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पे हिस्ट्री सब्जेक्ट की। अब हिस्ट्री नाम में देखो तो हिस्ट्री में क्या है, एक स्टोरी छुपा हुआ है। नाम में ही अगर आप देखोगे तो हिस्ट्री में एक स्टोरी छुपा हुआ है। और आप हमारे अगर वीडियोस देखते हो JR Tutorials पे जो हमने सोशल स्टडीज के वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, उसमें हमने स्टोरी सुनाया हुआ है। क्योंकि हिस्ट्री क्या है, आप समझ लो कि एक टॉपिक है, एक चैप्टर है जिसमें शिवाजी महाराज कैसे उन्होंने फाउंडेशन किया था स्वराज का, वो बताया। शिवाजी महाराज के जाने के बाद कैसे उनकी डेथ हुई, उनके बाद जो उनके पुत्र थे, जो उनके बेटे थे, ठीक है ना, तो उन्होंने कैसा योगदान किया, फिर कौन से मुगल्स आए, औरंगजेब ने क्या किया, ठीक है ना, बाकी जो आ, लोग आए थे अलग अलग कंट्री से, इन्वेडर्स जो आए थे उन्होंने कैसा किया, ताजमहल किसने बनाया, तो ऐसे बहुत सारी जो चीजें हुई है हिस्टोरिकल, मैंने ऊपर ऊपर से बताया अभी, ठीक है ना। वैसे तो बहुत सारी घटनाएं घटी है। हमारा जो इंडिपेंडेंस का स्ट्रगल रहा है 1856 का, स्टार्टिंग से लेके कौन कौन से पॉलिटिकल लीडर्स थे, क्या क्या उन्होंने किया है, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने क्या किया है, बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज थे उनका क्या योगदान है, ये सभी चीज ये हमने पूरा स्टोरी बेस्ड पढ़ाया हुआ है आपको, करेक्ट है, ये आप जानते हो। तो वो स्टोरी हमने आपको सिखाया है, तो वो स्टोरी आपको सुनना है और उसको याद रखना है। जैसे बचपन में हमने अक्सर बहुत सारी कहानियां सुनी है, ठीक है ना, बहुत सारी फेरी टेल्स की कहानी सुनी है, बहुत सारे फनी कहानी सुनी है, तो वो कहानी आज भी कहीं ना कहीं हम जब सोचेंगे उस बारे में तो याद रहती है। क्यों? क्योंकि उसको पढ़ाने का एक तरीका था वो कि अगर हम कोई भी चीज को, जैसे मूवीज होती है, हम मूवीज याद रख पाते हैं ज्यादा देर तक। मुझे याद है मैंने बचपन में बहुत पहले एक मूवी देखी थी, आज भी मुझे याद है, ठीक है ना। तो ऐसे कई सारे मूवीज जो है आज हम याद रखते हैं, इवन उसका एक एक डायलॉग हमें पता होता है, पिक्चर चल रहा है स्क्रीन के ऊपर, हमें एक एक पता है, हाँ इसके बाद ये बोलने वाला है, ठीक है। वो बोलता है एक बार मैंने जो कमिटमेंट कर दी, तो ये डायलॉग है हमको मालूम है आने वाला है, क्योंकि हमको वो चीज सुनाई दी थी एज ए स्टोरी और हमने उसको देख लिया और याद कर लिया। तो जब हम उसको देखते हैं और सुनते हैं एट द सेम टाइम, जिसको ऑडियो विजुअल इफेक्ट बोलते हैं, अगर वो कर लेते हैं ना तो आपको वो चीज ज्यादा देर तक और ज्यादा दिन तक याद रह पाती है। तो वही चीज मैं आपको बता रहा हूं, हिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है कि अगर आप उस चीज का स्टोरी अगर आप सुन लेते हो तो वो स्टोरी को याद रखना आसान है। कहां से मिलेगा स्टोरी? हमारे चैनल के ऊपर, JR Tutorials के ऊपर, पूरे हिस्ट्री के जितने भी आप स्टैंडर्ड में हो, सेवेंथ, एट, नाइन, टेंथ, हर एक के यहाँ पे हिस्टोरिकल स्टोरीज हमने बताए हुए हैं। वो स्टोरीज आप जाके वीडियोस देखो हमारे, बहुत अच्छा लगेगा आपको, ठीक है। हाँ, हिस्ट्री थोड़ा बोरिंग करता है, बोर होता है ऑब्वियसली, लेकिन उसका कंसेप्ट पहले समझो। यानी कि एक बार जब आप स्टोरी सीखोगे, स्टोरी देख रहे हो, जब समझोगे तो उसका क्या कंसेप्ट है वो आपको दिमाग में रखना पड़ेगा। उसका कंसेप्ट क्या है कि यार शिवाजी महाराज जो थे वो कौन थे, ठीक है ना, उनके पिताजी जो थे वो कौन थे, उनके जो बेटे आए, ठीक है ना, संभाजी महाराज, वो कौन थे। तो इस प्रकार से वो एक, एक बोलते हैं ना, एक डेट लाइन क्रिएट करना। और डेट लाइन से याद आया कि हमको आपको डेट्स एंड इवेंट्स भी याद रखवाना है, तो इसीलिए हमने वहां पे जितने भी इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह है वहां पे मेंशन करवाए हैं। और इसीलिए ये वीडियो मैं आपको बना रहा हूं, क्यों? क्योंकि आपको मैं एक ब्लूप्रिंट बता रहा हूं कि आपको माइंड में कैसे चीजें लर्न करनी है सोशल स्टडी जैसे सब्जेक्ट के लिए। तो सबसे पहले आप वीडियोस देखोगे तो उसका स्टोरी समझो, स्टोरी आपने समझ लिया, उसके बाद क्या करोगे, कॉन्सेप्ट समझोगे, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि क्या क्या चीजें हैं। उसके बाद उसमें जो जो इंपॉर्टेंट डेट्स है, शिवाजी महाराज ने फाउंडेशन कब किया, शिवाजी महाराज सबसे पहले पुणे कब गए, शिवाजी महाराज ने ये कब किया, शिवाजी महाराज की डेथ कब हुई, औरंगजेब कब आया, बहुत सारी लड़ाइयां, ठीक है ना, बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ, इस प्रकार के जो डेट्स और इवेंट्स, कौन से डेट पे कौन सा इवेंट्स हुआ, अगर आप वो याद रख लेते हो ना तो आधा हिस्ट्री तो वैसे इजी हो जाएगा। उसके बाद बेसिकली फ्लो चार्ट माइंड में तैयार रखो, इसके बाद ये है टॉपिक, इसके बाद ये टॉपिक है, इसके बेस पे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, तो वो फ्लो चार्ट दिमाग में रहेंगे तो आपका ना लगभग 50 टू 60% लर्न उधर ही हो गया, समझ लो। जो भी सब्जेक्ट आप कर रहे हो, जो भी चैप्टर्स के आंसर लर्न करना चाह रहे हो तो उधर ही लर्न हो गया, तो फ्लो चार्ट हो जाएगा। एंड जितने भी क्वेश्चन के आंसर्स होते हैं उसके आंसर्स ना थोरोली लर्न करना। थोरोली लर्न करना मतलब क्या होता है, जैसे इन शॉर्ट हम लोग एक बेसिक लैंग्वेज में बोलते हैं रट्टा लगाना, लेकिन आपने रट्टा नहीं लगाया। आप जो हो ना, अगर आप हमारे स्टूडेंट्स हो तो आप रट्टा नहीं लगा रहे हो, क्योंकि एक होता है ब्लाइंडली रट्टा लगाना कि आंख बंद करके बस रट्टा लगा रहा हूं, बस उसका मीनिंग मीनिंग फीलिंग मुझे कुछ नहीं मालूम है, बस उसको मैं पढ़े जा रहा हूं, पढ़े जा रहा हूं, रट्टा लगाया जा रहा हूं। अगर एक वर्ड भी इधर का उधर हो गया तो पूरा आंसर ही आप गलत लिख के आ जाओगे एग्जाम में। लेकिन एक होता है समझ के रट्टा लगाना, आपको पता है कि शिवाजी महाराज ने फाउंडेशन कैसे हुआ था, तो आपके दिमाग में वो कंसेप्ट है, हिंदी में है, इंग्लिश में है, कैसे भी है, कंसेप्ट है दिमाग में। और वही चीज आप जब उसको लर्न करोगे, आंसर्स को याद जब करोगे, तो भले उसमें से 2 से 3 पॉइंट अगर आप भूल भी जाते हो तो भी एग्जाम में आप उसका कंसेप्चुअल नॉलेज लिख के आओगे, और भले ही आपको 3 में से जो 0 मार्क्स मिल रहे होंगे वहां पे 3 में से 2.5 मार्क्स, आधा मार्क्स कटेगा ना यार, कुछ तो हैंडराइटिंग में या फिर आपने लैंग्वेज अच्छा नहीं लिखा होगा, सोचा हुआ चीजें लिखना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है।
तो थोड़ा मार्क्स कटेगा लेकिन मिलेगा ना, अच्छा मार्क्स तो मिलेगा, 90% तो मिलेगा। तो ये चीज है। और दूसरा आपको मैं एक और चीज बता दूं, जो बच्चे मुझे बोलते हैं कि लॉन्ग आंसर सर लर्न नहीं हो रहा है, क्योंकि हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट में बड़े बड़े आंसर्स बहुत होते हैं, बाकी छोटे मोटे तीन चार लाइन वाले इजीली आप कर लोगे, ठीक है ना, शॉर्ट आंसर्स वो सब लर्न कर लोगे, मुझे पता है, आप लोग को मुझे समझाने की जरूरत नहीं कि कैसे याद करते हैं, आप सभी बहुत एक्सपीरियंस पर्सन हो, आप यहाँ पे पहुंचे मतलब बहुत बड़ी बात है, ठीक है। लेकिन लॉन्ग आंसर्स कैसे लर्न करना है, तो मैंने एक स्ट्रैटेजी बनाई हुई है लॉन्ग आंसर्स खासकर लर्न करने की। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्रेक दी आंसर्स, जो बड़े बड़े आंसर्स होता है उसको ब्रेक करो। कैसे ब्रेक करोगे, जैसे आपका एक बहुत बड़ा पेज का आंसर है, वो पेज को ब्रेक डाउन करो, दो लाइन को एक करो, जहां पे फुल स्टॉप आ रहा है वहां पे छोड़ दो, एक स्टेटमेंट हुआ, एक सेंटेंस को अलग करो, उसको डाल दो नंबर वन पॉइंट। मतलब क्या करना है आपको, write bullet points. Bullet points मतलब जैसे मैंने यहां पे लिखा देखो बुलेट पॉइंट्स, ये उसको बोलते हैं बुलेट पॉइंट्स। नंबर वन, एक सेंटेंस कंप्लीट हुआ, जहां पे फुल स्टॉप आया रुक जाओ, फिर वहां से जो अगला सेंटेंस शुरू हो रहा है उसको सेकंड नंबर पे डालो। तो इससे क्या होता है कि आपको एक समय में सिर्फ इतना ही पढ़ना है, एक समय में सिर्फ एक सेंटेंस पढ़ना है, क्योंकि हमारा दिमाग क्या बोलता है, जो छोटा चीज होता है उसको वो जल्दी याद करता है। दिमाग बोलता है कि यार ये तो बहुत नल्ला सा चीज है, मैं इसको फटाफट से याद कर लूंगा। लेकिन वो जब बड़ा चीज देखता है दिमाग बोलता है भाई मेरे से नहीं होगा। आपसे हो सकता है लेकिन फिर भी दिमाग आपका सिग्नल भेजेगा कि मेरे से नहीं होगा और आप इसलिए नहीं पढ़ते हो। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप उसको छोटे छोटे टुकड़ों में कर लोगे तो भले ही आपको ज्यादा टाइम लगेगा, लेकिन वो आप याद कर पाओगे। यहाँ पे मुद्दा यह है कि कितना टाइम लग रहा है वो नहीं है, यहाँ पे मुद्दा यह है कि याद कैसे करें, हाउ टू लर्न, ठीक है। तो लर्न कब होगा, जब आप उसको टुकड़े टुकड़े में कर देंगे। तो बुलेट पॉइंट्स हो गया, उसके बाद लर्न वन बाय वन, एक के बाद एक करो। पहला स्टेटमेंट था, ठीक है, Shivaji Maharaj had laid the foundation of Swaraj, ये हो गया। दूसरा स्टेटमेंट था कि हाँ शिवाजी महाराज ने ये किया, तो तीसरा स्टेटमेंट ये था, तीसरा चौथा स्टेटमेंट ये था। तो ये करते करते याद जब करोगे, उसके बाद क्या करना है, उस याद की हुई चीजों को वन बाय वन लिखना है। टाइम लगेगा दोस्तों, कोई बात नहीं, रफ लैंग्वेज में लिखो, अच्छी हैंडराइटिंग मत निकालो, लेकिन रफ लैंग्वेज में लिखो, एटलीस्ट आपके दिमाग को समझ में आएगा, एक सिग्नल भेजेगा कि अपने हाथों को वो लिखना है, तो दिमाग में वो चीजें चल रही होगी। एंड जैसे ही वो सब आप लिख लोगे, अब उसको आप ज्वाइन कर लो आपके मन में कि पहला पॉइंट आपने ये पढ़ा, दूसरा ये पढ़ा, तीसरा, अब एक के बाद एक उसको बोलना शुरू करो, माइंड में उसको कनेक्ट करना शुरू करो। जब आप माइंड में उसको कनेक्ट कर दोगे तो वो पूरा एक लंबा चौड़ा एक पेज का आंसर ना आपके दिमाग में आ गया है, भले टुकड़ों में आया लेकिन आ गया। लेकिन अब दिमाग को आपको सिग्नल भेजना है कि भाई उसको ज्वाइन कर ले, और फिर करना है सबसे हथियार, सबसे मेन हथियार अप्लाई करना है, जो कि है ब्लाइंड रिवीजन। ब्लाइंड रिवीजन क्या होता है? अंधाधुंध रिवीजन। अंधाधुंध रिवीजन मतलब क्या? आंखें बंद, सिर्फ रिवाइज करो कि मैंने क्या क्या पढ़ा है। हाँ, पहला पॉइंट ये था, ठीक है, दूसरा पॉइंट ये था, ठीक है, तीसरा पॉइंट ये था, ठीक है, चौथा पॉइंट ये था। अब देखो मैंने भी आंखें बंद करके रिवाइज कर ली। तो ये जब चारों पॉइंट मेरे दिमाग में चल रही होगी, बस एग्जाम में क्या करना है, पहला पॉइंट क्या था लिख दिया, उसी के नीचे आएगा दूसरा पॉइंट लिख दिया, तीसरा, तो ऐसे करते करते कब आप एक पेज लिख दोगे point by point, point by point, आपको पता ही नहीं चलेगा। और इतने बड़े आंसर से जो आप डर रहे थे ना, उसको पूरा पेज लिख के आओगे और फुल मार्क्स लेके आओगे, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया। सेम अभी रूल अप्लाई होगा हमारे अलग सब्जेक्ट में, जो कि है नेक्स्ट सब्जेक्ट ज्योग्राफी। हिस्ट्री का समझ में आ गया, बहुत सिंपल था। ज्योग्राफी थोड़ा सा डिफरेंट है हिस्ट्री से, क्यों? क्योंकि ज्योग्राफी में कोई स्टोरी नहीं होती है। ये नहीं है कि शिवाजी महाराज ने किया वो किया, स्टोरी नहीं है। ज्योग्राफी में आपको कंसेप्ट समझना है सबसे पहले। ज्योग्राफी क्या बताता है? ज्योग्राफिकल लोकेशंस बताता है। क्या बताता है? ज्योग्राफिकल लोकेशंस बताता है, उसके एक्सटेंट के बारे में बताता है कि भाई ये जगह पे ऐसे रेनफॉल होती है, ठीक है ना, ऑर्थोजेनिक रेनफॉल ऐसा होता है, ठीक है, ये जगह पे ऐसे पहाड़ देखने मिल जाते हैं, ये जगह पे ऐसा होता है, हिमालय से पेनिनसुला रीजन है, ठीक है ना, ऐसे कई सारी चीजें होती है। तो वो जो चीजें मैंने बताई है तो उसका वीडियो जब आप देखोगे तो उसका कंसेप्ट समझेगा।
एक बार कंसेप्ट आपको समझ में आ गया, कंसेप्ट के बाद उसका लोकेशन एंड एक्सटेंट, हर जगह का लोकेशन आपके दिमाग में होना चाहिए, मतलब सब तो पॉसिबल नहीं है लेकिन जितना हो सके उतना आपको करना है। नेक्स्ट उसका फिजियोग्राफी समझो। फिजियोग्राफी मतलब क्या होता है कि अगर पहला चैप्टर है समझ लो कोई भी, लोकेशन एंड एक्सटेंट एक चैप्टर है, ठीक है ना, दसवीं का सेकंड चैप्टर है, ठीक है ना, कोई भी एक चैप्टर ले लो, ठीक है। एक्सोजेनेटिक प्रोसेस है, नाइन्थ का चैप्टर है शायद, दूसरा है तीसरा चैप्टर है। एक्सोजेनेटिक प्रोसेस में क्या बताता है, मैकेनिकल वेदरिंग क्या होता है, ठीक है ना, पहाड़ टूटते हैं, ठीक है ना। बायोलॉजिकल वेदरिंग क्या होता है, with the help of some biological plants and all, वो पहाड़ जो है पत्थर जो है ब्रेकडाउन होते हैं। रॉक्स क्या होता है, सेडिमेंट्री रॉक्स क्या होता है, इग्निशियस रॉक क्या होता है, यही सब चीज है ना ज्योग्राफी में। तो उसको समझो, उसका कंसेप्ट वीडियोस देख के समझो, उसका फिजियोग्राफी और उसका रीजन, जो रीजन है कि क्यों है ये, अगर है तो क्यों है, तो उसको कॉन्सेप्ट समझो। एक बार वो सब चीज समझ में आ जाएगा, बस आपको क्या करना है, लर्न करना है आंसर को। लर्न कैसे करोगे, अगेन वही ब्रेकडाउन टेक्निक, ब्रेकडाउन टेक्निक जैसा मैंने बताया आपको, सेम वही टेक्निक कि break the answer, write the bullet points, learn one by one, write it down, join all and blind revision. ये आप कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट पॉइंट, अब यहां पे मैं तीसरा सब्जेक्ट लेके आया हूं जो सोशल स्टडीज में होता है इंपॉर्टेंट, सिविक्स और पॉलिटिकल साइंस। सिविक्स क्या होता है, ठीक है, सब जानते हैं। सिविक्स में हम लोग को बेसिक एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में बताया जाता है क्या होता है। पॉलिटिकल साइंस थोड़ा उससे एडवांस लेवल पे होता है, सातवीं आठवीं को सिविक्स होता है, नौवीं दसवीं को पॉलिटिकल साइंस होता है, ठीक है। अब दोनों सब्जेक्ट लगभग सिमिलर ही है। पॉलिटिकल इवेंट्स क्या हो रहा है इसमें, ठीक है ना, इंडिया कब आजाद हुआ, ठीक है, रिपब्लिक इंडिया कब बना, 1950 में 26 जनवरी क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, ये सब चीजें हैं ना उसमें। पार्लियामेंट क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, ठीक है ना, कॉन्स्टिट्यूशन संविधान क्या होता है, ठीक है, डेमोक्रेसी क्या होती है, भाई इंडिया में क्या क्या है, कितने सीट्स है, एमएलए क्या होता है, एमपी क्या होते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली क्या होता है, गवर्नर क्या होता है, प्राइम मिनिस्टर क्या होता है, मेंबर ऑफ काउंसिल मिनिस्टर क्या होते हैं, ये सब चीजें है ना उसमें। तो समझो, अगर कोई बच्चा पॉलिटिकल चीज में इंटरेस्ट है तो उसको तो और मजा आना चाहिए। मेरे को जैसे मेरे को तो इंटरेस्ट नहीं था पढ़ने के टाइम, लेकिन आज के डेट में जब मैं पढ़ाता हूँ ना आप लोग को, पूरा पूरा मैंने कराया हुआ है, आप पूरा सिलेबस कंप्लीट है हमारे JR Tutorials चैनल के ऊपर देखोगे जाके तो आपको रियलाइज हो जाएगा कि पूरा पूरा सिलेबस कंप्लीट है। तो जब हम ये पढ़ाते थे तो मेरे को इंटरेस्ट आता था यार, ये सब चीज काश मैंने पढ़ा होता तो आज मैं पॉलिटिकल साइंस पढ़ के शायद नेता वेता बन गया होता <laughs> लेकिन ऐसा बोलने की बात है, ठीक है। तो समझो उसको, कॉन्सेप्ट को समझो अच्छे तरीके से, उसका भी स्टोरी बेस्ड एक्सप्लेनेशन है, स्टोरी बेस्ड लर्निंग होता है, तो उसको आप अच्छे तरीके से करोगे कि भाई ये पॉलिटिकल पार्टी से एक चैप्टर ऐसा है दसवीं में कि नौवीं में पूरा पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में दिया है, कांग्रेस बीजेपी, बहुत मजा आएगा पढ़ने में आपको, ठीक है ना, क्योंकि रियल लाइफ सिचुएशन है ना, हम तो डेली न्यूज पे देखते हैं वो सब चीजें। और खास करना अगर आपको इंटरेस्ट है तो न्यूज भी देखा करो, थोड़ा थोड़ा नॉलेज मिलता है आज के डेट में क्या चल रहा है, करंट अफेयर्स, ठीक है। तो ये स्टोरी बेस्ड लर्निंग हो जाएगा। फिर अगर आपको लर्न करना है आंसर को, सेम वही प्रोसेस, छोटे छोटे आंसर्स तो लर्न कर लोगे, लेकिन लॉन्ग आंसर्स के लिए ये ब्रेकडाउन टेक्निक फॉलो करना, ट्रस्ट मी दोस्तों, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। और एक समय आएगा थोड़ा प्रैक्टिस होने के बाद कि आपको सोशल स्टडी सब्जेक्ट ना डर नहीं लगेगा। आप जब भी बैठोगे ना तो याद करने जब बैठ रहे हो तो सोशल स्टडी लेके बैठोगे, आपको मजा आएगा याद करने में, ठीक है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो मैंने स्ट्रैटेजी बताई है आज, how to learn longest answers and how to learn the social study subject, ये आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा और जरूर से आप इसको अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करोगे और सोशल स्टडी जैसे सब्जेक्ट में भी अच्छे से अच्छे मार्क्स लेकर आने की कोशिश करोगे, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही, ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करना, वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर करो। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आज भी घबराते हैं सोशल स्टडी सब्जेक्ट से, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। और आप लोग कॉमेंट कर सकते हो कि आप लोग को और भी कैसे टॉपिक्स चाहिए हमारे चैनल के ऊपर, आपको कंटिन्यूसली हम लाते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.